हेलो दोस्तों, आप सभी को पता होगा क्लास ट्वेल्थ का जो रिजल्ट है जारी हो चुका है और बहुत सारे स्टूडेंट ऐसे हैं जो अपने रिजल्ट से सेटिस्फाई नहीं हैं। उनको लगता है कि जो मेरे मार्क्स दिए गए हैं वो कम हैं, मेरे जो मार्क्स हैं और भी बढ़ सकते हैं। तो इस वीडियो को भाई कंप्लीट देखें, मैं आपको बताऊंगा किस तरीके से आप जो है अपने मार्क्स बढ़वा सकते हैं। तो यहाँ पे जो है rechecking या फिर जो revaluation का फार्म आपको अप्लाई करना पड़ेगा और इसमें क्या डिफरेंस है वो मैं आपको इस वीडियो में कंप्लीट डिटेल में बताऊंगा। किसकी फ़ीस कम है, किसकी ज़्यादा है और किसके लिए, कौन से के लिए आपको जो अप्लाई करना चाहिए कि rechecking के लिए करना चाहिए, revaluation के लिए, और कौन से में जो नंबर घट सकते हैं, किस में नंबर बढ़ सकते हैं। तो कंप्लीट मैं आपको इस वीडियो में नॉलेज देने वाला हूं। तो इस वीडियो को स्टार्टिंग से लास्ट तक देखें और इस वीडियो को अब ज़्यादा से ज़्यादा अपने जो फ्रेंड हैं उनके साथ भी शेयर करें ताकि उनको भी पता चल जाए भाई कौन सा फॉर्म हमें अप्लाई करना चाहिए, किस में नंबर बढ़ सकते हैं, किस में घट सकते हैं, किस में जो है बराबर रहने के चांसेज हैं। तो जो वीडियो देखने के बाद ही जो फॉर्म अप्लाई करें। चलो वीडियो स्टार्ट करते हैं। rechecking में देखिए आपका केवल जो आपके मार्क्स काउंट किए जाएंगे, यानी कि टीचर ने जो क्वेश्चन चेक कर रखे हैं उनके ऊपर जितने मार्क्स दिए गए हैं केवल उनको जो है काउंट किया जाएगा rechecking में। revaluation की बात करते हैं। revaluation का मतलब ये है कि भाई आपका जो कंप्लीट पेपर है दोबारा से चेक किया जाएगा, यानी कि पहले आपने जो है कोई क्वेश्चन किया होगा उस पर किसी टीचर ने एक क्वेश्चन पे दो मार्क्स दे रखे हैं, दूसरे पे तीन। तो revaluation में क्या होगा, उन जो पहले मार्क्स जो दिए गए हैं उनको जो है किसी टेप से या फिर किसी जो फ्लूइड से उसको हाइड कर दिया जाएगा, उसके ऊपर जो है टेप लगा दी जाएगी और जो टीचर होगा बिल्कुल नए सिरे से जो है उसका आंसर शीट को दोबारा से चेक करेगा भाई और अपने अकॉर्डिंग जो है मार्क्स देगा, उसको जो सही लगता है उसके अकॉर्डिंग जो है अपने नंबर देगा। पहले वाले जो नंबर दिए गए हैं उनको आप जो है वो टीचर भूल जाएगा, बिल्कुल जो है भाई अपने नए सिरे से जो है मार्किंग करेगा। सबसे पहले rechecking के बारे में डिस्कस करते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं पुनः जांच के लिए आवेदन करने हेतु महत्वपूर्ण निर्देश। यदि आपको हिंदी में पढ़ना है तो यहाँ पे हिंदी में ही पढ़ सकते हैं और यहाँ पे मैं आपको नीचे इंग्लिश में भी दिखा देता हूँ। यहाँ पे जो आप इसको इंग्लिश में इंस्ट्रक्शन दिए गए हैं इनको भी आप पढ़ सकते हैं। और ये जो pdf है ये आप जो है HBSE की ऑफिशियल साइट से डाउनलोड कर सकते हैं या फिर मेरे Telegram ग्रुप का जो लिंक है इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है वहाँ से भी आप इसको डाउनलोड कर सकते हैं। तो rechecking के बारे में डिस्कस करते हैं भाई कौन कौन से जो पॉइंट हैं जिनको आपको ध्यान में रखना है। तो यहाँ पे फर्स्ट पॉइंट है भाई पुनः जाँच के लिए आवेदन तथा शुल्क परिणाम घोषित होने की तिथि से 20 दिन के अंदर अंदर केवल ऑनलाइन प्राप्त किए जाने का प्रावधान है, अन्य किसी भी माध्यम से प्राप्त आवेदनों पर विचार नहीं किया जाएगा। तो भाई rechecking के लिए जो है आपको फॉर्म अप्लाई करना पड़ेगा फॉर रिजल्ट डिक्लेयर होने के 20 दिन के अंदर, और वो भी आपको ऑनलाइन जो है फॉर्म अप्लाई करना है। यदि आप ऑफलाइन जमा करवाते हैं तो उस फॉर्म को जो है रिजेक्ट कर दिया जाएगा। नेक्स्ट है भाई rechecking के लिए जो फीस रखी गई है भाई ढाई सौ रुपये है, यानी कि टू हंड्रेड फिफ्टी रुपीज़ पर प्रति उत्तर पुस्तिका, यानी कि एक अगर सब्जेक्ट की अगर आप जो है rechecking करवाते हैं तो उसके लिए आपको ढाई सौ रुपये जो है देने पड़ेंगे। यदि आप दो सब्जेक्ट की rechecking करवाते हैं तो आपको पाँच सौ रुपये देने पड़ेंगे। पर सब्जेक्ट ढाई सौ रुपये जो इसकी फीस है टू हंड्रेड फिफ्टी रुपीज़।
थर्ड पॉइंट है, अधूरा फॉर्म या बिना शुल्क प्राप्त फॉर्म रद्द कर दिया जाएगा, वह परीक्षार्थी को इस संदर्भ में कोई दावा स्वीकार नहीं किया नहीं होगा, वह ऐसी स्थिति में कोई फीस वापस नहीं होगी। यदि फॉर्म जो इनकम्प्लीट जमा करवाते हैं, अच्छे से नहीं भरते हैं, यदि आप फी जो है फीस भी जमा नहीं करवाते हैं तो आपका जो फॉर्म है रद्द कर दिया जाएगा। और इसके संदर्भ में आपका कोई भी जो है दावा यदि आप जो उनके ऊपर ब्लेम करना चाहें तो वो आपका जो स्वीकार नहीं होगा। तो इसलिए फॉर्म को कंप्लीट भरें और जो फीस जमा करवाएं। और यहाँ पे लास्ट में दिया गया कि यदि फॉर्म अगर आपका अधूरा होता है और फीस अगर आपने कंप्लीट जमा नहीं करवाई तो जो फीस आपने जितनी भी दी है वो आपकी वापस नहीं की जाएगी भाई। तो इसलिए फार्म को अच्छे से भरें। यदि आप फार्म भरते टाइम को मिस्टेक करते हैं तो आपकी जो फीस है रिफंड नहीं होगी। फिर जो नेक्स्ट पॉइंट है भाई, एक परीक्षार्थी द्वारा एक या अधिक विषयों हेतु एक ही आवेदन पत्र भरा जाएगा तथा इकट्ठा शुल्क जमा करवाया जाएगा। यानी कि कोई भी स्टूडेंट चाहता है कि भाई मैं एक जो सब्जेक्ट है उसके लिए rechecking का फॉर्म फिल करूं या दो के लिए करूं या तीन के लिए करूं, तो आपको जो है आवेदन एक ही अप्लाई करना है। यानी कि एक ही फॉर्म में जो आपको जो है सभी सब्जेक्ट जो है चूज करने हैं। लेकिन जो फीस है वो भी आपकी जो है इकट्ठी जमा होगी। लेकिन यहाँ पे आप देख सकते हैं कि भाई फीस पर सब्जेक्ट के ढाई सौ रुपये हैं। जितने के लिए सब्जेक्ट के लिए आप जो rechecking करवाना चाहेंगे उतने रुपये ज़्यादा लगेंगे। यदि आपको जो है एक से अधिक विषयों के लिए करवाने हैं तो उतने ज़्यादा रुपये लगेंगे। एक सब्जेक्ट के लिए मैंने बताया ढाई सौ रुपये हैं, दो के लिए पाँच सौ रुपये, यदि तीन के लिए करते हैं तो सात सौ पचास रुपये। फिर यहाँ पे आप देख सकते हैं rechecking जो है उन्हीं सब्जेक्ट की की जाएगी भाई जिनके आपके एग्जाम कंडक्ट किए गए हैं। जो एग्जाम कंडक्ट नहीं किए गए उनके लिए आप rechecking नहीं कर सकते। यहाँ पे लास्ट में लिखा गया है कि पुनः जांच हेतु जमा शुल्क वापस नहीं किया जाएगा भाई। जो rechecking के लिए आपने फॉर्म फिल कर दिया उसकी जो फीस आपको वापस नहीं होगी। तो भाई सोच समझ के जो अच्छे से फॉर्म भरे, कोई मिस्टेक नहीं करें। नेक्स्ट पॉइंट है, पुनः जांच में यदि किसी विषय या विषयों में कम अंक होंगे तो उसके कम हुए अंक मान्य होंगे, पहले अर्जित किए गए अंक मान्य नहीं होंगे। भाई इस पॉइंट को नोट कर लेंगे जो भी फॉर्म फिल करना चाहते हैं rechecking के, ये मान के चलो स्टार में सबसे इंपॉर्टेंट बात है भाई। यदि आपकी rechecking के दौरान यदि आपके मार्क्स कम होते हैं तो आपके जो मार्क्स हैं कम किए जाएंगे और पहले वाले जो मार्क्स हैं उनको कैंसिल कर दिया जाएगा। तो इस पॉइंट को भाई नोट कर लेंगे rechecking का फॉर्म अप्लाई करने से पहले। मान लेते हैं जैसे किसी स्टूडेंट के पचास नंबर आ गए और दोबारा जैसे काउंटिंग की उसके दो नंबर कम हो गए तो अब पचास नहीं रखे जाएंगे भाई, अब उसको अड़तालीस नंबर दिए जाएंगे। और यदि उसके दो नंबर बढ़ते हैं तो बढ़ाए भी जाएंगे, तो उसको नंबर जो है बावन यानी कि फिफ्टी टू नंबर दे दिए जाएंगे। तो भाई अपना जो है रिस्क लेना पड़ेगा आपको। आपको लगता है कि भाई मेरी कुछ जो rechecking का फॉर्म अप्लाई करना चाहिए, या फिर आप यदि आप अपने नंबरों से सेटिस्फाई हैं तो भाई rechecking के लिए अप्लाई नहीं करें, क्योंकि इसमें नंबर घटने के चांसेस भी हैं और ज़्यादा इंक्रीज होने के चांसेस और इक्वल रहने के भी चांसेस हैं। तो इस बात का स्पेशल ध्यान रखें भाई। सिक्स पॉइंट देखिए, परीक्षार्थी को पुनः जांच की सुविधा केवल उत्तर पुस्तिका उपलब्ध होने की स्थिति में ही दी जाएगी। यदि किसी कारण से उत्तर पुस्तिका उपलब्ध नहीं होती है तो परीक्षार्थी के प्राप्त अंक सूची में दर्शाए गए अंक के मान्य किए जाएंगे। ऐसी स्थिति में कार्यालय पुनः जांच करने के लिए बाध्य नहीं होगा। परीक्षार्थी को उस द्वारा जमा किया गया जो शुल्क वापस कर दिया जाएगा। देखिए भाई, इस पॉइंट का मतलब ये है कि यदि आप जो है rechecking के लिए फॉर्म अप्लाई करते हैं और किसी कारण से यदि आपकी जो आंसर शीट उपलब्ध नहीं होती या उनसे गुम हो जाती है या फिर आप जो है बहुत पुराने स्टूडेंट हैं, क्योंकि आपको पता होगा पुराने जो स्टूडेंट होते हैं उनकी जो पुस्तिका है उनको डिस्ट्रॉय कर दिया जाता है। लेकिन बाई द चांस यदि आप नए हैं, आपने जो है अभी जो है पास की है और उत्तर पुस्तिका की जो है rechecking करवाना चाहते हैं और बाई द चांस जो है गुम हो चुकी है आपकी जो आंसर शीट, तो उस स्थिति में जो आपके जितने भी जो आपके नंबर जो है प्राप्त अंक हैं उतने ही रखे जाएंगे जितने आपके दे रखे हैं। और ऐसी स्थिति में आपको जो है पुनः जांच करने के लिए बाध्य नहीं कर सकते भाई, फोर्स नहीं कर सकते भाई हमें जो है rechecking करवानी है, क्योंकि अगर आंसर शीट वगैरह गुम हो जाती है किसी कारण से, देखो ऐसे चांसेस तो कम हैं लेकिन मान के चलो तो दिक्कत हो जाती है, तो उस कंडीशन में जो है आपके जितने भी अंक हैं उतने रहेंगे। और परीक्षार्थी को जो आपने जो है फीस जब जमा करवाई है वो आपको रिफंड कर दी जाएगी भाई, वापस कर दी जाएगी। नेक्स्ट पॉइंट है, उत्तर पुस्तिकाओं के पुनः जांच उपरांत परीक्षार्थियों के परिणाम की सूचना बोर्ड की वेबसाइट पर उपलब्ध जो है अपलोड कर दी जाएगी, उपलब्ध आपको करवा दी जाएगी। यानी कि पुनः जांच rechecking के बाद जो आपका रिजल्ट है HBSE की जो ऑफिशियल साइट है इसके ऊपर डाल दिया जाएगा। नेक्स्ट है, अंकित उत्तर पुस्तिका परीक्षार्थी उसके माता पिता अभिभावक को किसी भी अवस्था में नहीं दिखाई जाएगी। यानी कि जो आपकी आंसर शीट है वो न तो परीक्षार्थी जो कैंडिडेट है उसको दिखाया जाएगा, न उसके फादर मदर को, ना या न ही उसके जो कोई भी रिलेटिव है उसको दिखाया जाएगा, किसी भी कंडीशन में नहीं दिखाया जाएगा भाई। नेक्स्ट है, पुनः जांच केवल लिखित परीक्षा में ही करवाई जा सकती है। बोर्ड नियम जो है नियमानुसार ही पुनः जांच बारे में कार्रवाई की जाएगी। यानी कि जो आपकी rechecking है केवल जो रिटन एग्जाम हुआ है केवल उसी की करवाई जाएगी। जैसे प्रैक्टिकल वगैरह है, जो सीसीसी के नंबर होते हैं उनके लिए जो आपकी rechecking के लिए जो एलिजिबल नहीं है, आप अप्लाई नहीं कर सकते। केवल जो आपने रिटन एग्जाम दिया है उसी के लिए आप एलिजिबल हैं। नेक्स्ट पॉइंट है, पुनः जांच संबंध में किसी भी प्रकार की कानूनी कार्रवाई केवल भिवानी स्थित न्यायालय में ही की जा सकेगी। यदि आपको rechecking में करवाने के बाद भी यदि आपका कोई डाउट रहता है और आप जो है केस वगैरह करना चाहते हैं कि भाई मैं तो सेटिस्फाई नहीं हूँ अपनी rechecking से, तो आपको जो है केस केवल भिवानी जो न्यायालय है कोर्ट है उसी में किया जाएगा, कहीं और कोर्ट में यदि आप करते हैं तो वो मान्य नहीं होगा। तो यहाँ पे भाई टेन पॉइंट कंप्लीट हो चुके हैं। यहाँ पे नीचे जो आपको इंग्लिश में मिल जाएंगे, यहाँ पे मैं आपको दिखाता हूँ, इंग्लिश में भी आप जो है इनको पॉइंट को अच्छे से पढ़ सकते हैं। अब हम डिस्कस करते हैं रिवोल्यूशन के बारे में। रिवोल्यूशन महत्वपूर्ण विनियम या निर्देश पुनर्मूल्यांकन। यहाँ पे जो इंस्ट्रक्शन दिए गए हैं हिंदी में, यहाँ पे नीचे आप देखेंगे तो ये जो इंस्ट्रक्शन आपको रिवोल्यूशन के इंग्लिश में भी मिल जाएंगे, आप इंग्लिश में भी इनको जो है पढ़ सकते हैं। सबसे पहले बात कर लेते हैं पुनर्मूल्यांकन के रिवोल्यूशन होता क्या है। रिवोल्यूशन का मतलब ये है कि जैसे आप रिवोल्यूशन के लिए अप्लाई कर रहे हैं तो आपकी जो आंसर शीट है दोबारा से कंप्लीट चेक की जाएगी। यानी कि जो पहले आपकी आंसर शीट है उसके ऊपर किसी क्वेश्चन में दो मार्क्स दे रखे हैं, किसी में तीन दे रखे हैं, किसी में एक, तो उसके ऊपर जो है टेप लगा दी जाएगी। इन क्वेश्चनों के ऊपर जो है जो आपके मार्क्स जो आपके दिए गए हैं, यानी कि जो आंसर के जो आपके नंबर दिए गए हैं उनके ऊपर टेप लगा दिया जाएगा, इनको हाइड कर दिया जाएगा और किसी और टीचर को जो है ये आंसर शीट आपकी दे दी जाएगी और वो दोबारा से जो है इन सभी को जो भूल जाएंगे और अपने अकॉर्डिंग जो है वो मार्किंग करेगा और उसके आपको जो है नंबर देगा और जो पुराने नंबर हैं उनको आपको जो भूल जाना है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं फर्स्ट पॉइंट है भाई, रिवोल्यूशन यानी कि पुनर्मूल्यांकन के आवेदन तथा शुल्क परिणाम घोषित होने की तिथि में 20 दिन के अंदर अंदर जो है केवल ऑनलाइन प्राप्त किए जाने का प्रावधान है कि भाई आप जो है रिवोल्यूशन के जो फॉर्म है 20 दिन के अंदर अंदर आपको भरना है और केवल ऑनलाइन भरना है। यदि आप ऑफलाइन फॉर्म फिल करते हैं तो उसको रिजेक्ट कर दिया जाएगा। नेक्स्ट पॉइंट है भाई, उत्तर पुस्तिकाओं में के पुनर्मूल्यांकन यानी कि रिवोल्यूशन उपरांत परीक्षार्थियों के परिणाम की सूचना बोर्ड की वेबसाइट पर अपलोड की जाएगी। यानी कि जो आपका रिजल्ट है आपको बोर्ड की वेबसाइट के ऊपर मिल जाएगा रिवोल्यूशन का। थर्ड पॉइंट है भाई, सेकेंडरी या फिर सीनियर सेकेंडरी यानी कि टेंथ क्लास या फिर ट्वेल्थ क्लास रेगुलर या ओपन डीएड की परीक्षा में किसी विषय में 90 परसेंट से अधिक अंक अर्जित करने वाले विद्यार्थी भी अब उस विषय में जो है पुनर्मूल्यांकन के लिए आवेदन कर सकते हैं। तो जिस भी स्टूडेंट को भाई 90 से अगर ऊपर नंबर आते हैं तो वो भी जो है रिवोल्यूशन का फॉर्म फिल कर सकता है। भाई उसको लगता है कि मेरे नंबर गलत काटे गए हैं और भी आ सकते हैं तो वही वो रिवोल्यूशन का फॉर्म फिल कर सकता है, 90 परसेंट से ऊपर वाला भी। नेक्स्ट पॉइंट है भाई, पुनर्मूल्यांकन शुल्क हज़ार रुपये यानी कि जो है rechecking के लिए तो ढाई सौ रुपये फीस थी और यहाँ पे आप देख सकते हैं रिवोल्यूशन रीच जो है रिवोल्यूशन के लिए पुनर्मूल्यांकन के लिए हज़ार रुपये फीस है और ये भी क्या है पर पुस्तिका या विषय यानी कि एक सब्जेक्ट के लिए आपको हज़ार रुपये देने पड़ेंगे। यदि आप दो के लिए अप्लाई करना चाहते हैं तो आपको दो हज़ार रुपये देने पड़ेंगे, तीन के लिए अप्लाई करते हैं तो तीन हज़ार रुपये आपको जमा करवाने पड़ेंगे। केवल बीपीएल परीक्षार्थियों के लिए जो है रिवोल्यूशन की फीस आठ सौ रुपये है। यदि आप बीपीएल स्टूडेंट है तो आपको आठ सौ रुपये जो है पर पुस्तिका या फिर पर विषय की आपको देने पड़ेंगे। तथा ऑनलाइन आवेदन के साथ बीपीएल की एक प्रति जो है संलग्न करनी पड़ेगी, यानी आपको जो है बीपीएल जो कार्ड है उसकी एक जो फोटोकॉपी साथ उसके अटैच करनी पड़ेगी। एक परीक्षार्थी द्वारा एक या अधिक विषयों हेतु एक ही आवेदन पत्र भरा जाएगा। पुनर्मूल्यांकन हेतु जमा शुल्क वापस नहीं किया जाएगा। यदि आप जो है फॉर्म भरना चाहते हैं एक या दो सब्जेक्ट के लिए रिवोल्यूशन का, तो एक ही फॉर्म में जो है आप उसको जो है सब्जेक्ट सेलेक्ट कर सकते हैं, उसमें सब्जेक्ट जो है लिख सकते हैं और आपकी जो फीस है वापस नहीं की जाएगी भाई फॉर्म भरने के बाद। नेक्स्ट पॉइंट है भाई, पुनर्मूल्यांकन उपरांत यदि किसी भी परीक्षार्थी के किसी विषय में 10 परसेंट या 10 परसेंट से अधिक अंक बढ़ते हैं तो हज़ार रुपये में से पाँच सौ रुपये और आठ सौ रुपये में से चार सौ रुपये परीक्षार्थी को निर्धारित नियम अनुसार लौटाए जाएंगे। यदि भाई किसी स्टूडेंट के 10 परसेंट अंक बढ़ते हैं या फिर 10 परसेंट से अधिक अंक बढ़ते हैं, यानी कि यदि तो आप 10 परसेंट अंक बढ़े या फिर 10 से ज़्यादा बढ़े, दोनों कंडीशन में जो आपकी फीस है आपको आधी लौटा दी जाएगी। यानी कि हज़ार रुपये यदि आपने भरे हैं तो आपको पाँच सौ रुपये दे दिए जाएंगे। यदि आपके दो सब्जेक्ट के भरे हैं तो दोनों में दस दस परसेंट इंक्रीज हो रहे हैं तो आपको जो है हज़ार रुपये लौटा दिए जाएंगे। और जो आठ सौ रुपये हैं बी पी एल वालों के लिए, यदि उनके भी नंबर बढ़ते हैं तो उनके जो है चार सौ रुपये आपके बैंक अकाउंट में जो है आपके सेंड कर दिए जाएंगे। मैं आपको फॉर्म भरना भी बताऊंगा किस तरीके से आप खुद भी जो है रिवोल्यूशन rechecking का फॉर्म भर सकते हैं। आपको कहीं पे भी जो है किसी शॉप के पास, शॉपकीपर के पास जाने की जरूरत नहीं, आप मोबाइल से जो है इजीली भर सकते हैं। और बैंक अकाउंट की आपको डिटेल देनी पड़ेगी, अगर आपके नंबर बढ़ते हैं तो आपके जो है आधे रुपये आपको वापस कर दिए जाएंगे।
नेक्स्ट पॉइंट है, यदि परीक्षार्थी के किसी विषय में एक अंक भी बढ़ेगा तो वह अंक भी उसके विषय में कुल अंकों में जोड़ा जाएगा। यदि इसी प्रकार अति जो यदि मूल्यांकन में किसी विषय में अंक कम होते हैं तो पहले अर्जित किए गए अंक मान्य होंगे। भाई ये पॉइंट स्पेशल याद जो है नोट कर लेंगे, याद कर लेंगे इसको, भाई ये जो है इंपॉर्टेंट पॉइंट है। देखिए इसमें मैं जो क्लियर आपको बता देता हूँ, यदि आपके एक नंबर भी बढ़ेगा तो आपका नंबर बढ़ाया जाएगा। यानी कि यदि आपके पचास नंबर है और आपका एक नंबर बढ़ता है तो आपके क्या वो नंबर कर दिए जाएंगे। यदि इसी प्रकार पुनर् जो है पुनर्मूल्यांकन में किसी विषय में यदि आपके नंबर कम होते हैं तो वही अंक जो है सेम अंक पहले अर्जित किए गए अंक मान्य होंगे। तो पहले यदि आपके नंबर कम भी होते हैं ना तो कम नहीं किए जाएंगे भाई, आपके नंबर जो हैं उतने ही रखे जाएंगे। यानी कि इसमें दो ही कंडीशन है, या तो आपके नंबर बराबर रहेंगे या इंक्रीज होंगे। तो भी ये अच्छी बात है भाई। तो अब सभी स्टूडेंट समझ गए होंगे भाई हमें कौन सा फॉर्म अप्लाई करना चाहिए, लेकिन सोचने से पहले भाई फीस की तरफ जरूर ध्यान देना। नेक्स्ट है, लास्ट में मैं आपको बताऊंगा भाई जो है आपको कौन सा अप्लाई करना चाहिए और किस में जो है यानी कि कि भाई किस में जो है चांसेस हैं कि भाई आपके जो नंबर हैं ठीक ठाक रहें। तो भाई rechecking का फॉर्म तो तभी फिल करना जब आपको लगता है कि भाई मेरे नंबर बढ़ने के चांसेस हैं, तभी अप्लाई करना। रिवोल्यूशन का आप जो है दोनों कंडीशन में अप्लाई कर सकते हैं भाई, बढ़ने के चांसेस लगते हैं तो भी कर सकते हैं, और आपको लगता है भाई बाई द चांस कम भी हो सकते हैं तो भी रिवोल्यूशन का फॉर्म अप्लाई करें कि कम होने के चांसेस तो नहीं है, उसमें कम नहीं किए जाएंगे। नेक्स्ट पॉइंट है भाई, यदि किसी पेपर में दस परसेंट से अधिक अंक बढ़ते हैं या घटते हैं तो उत्तर पुस्तिका को तीसरी जो है परीक्षक के पास भेजकर पुनर्मूल्यांकन करवाया जाएगा और उस अवस्था में दूसरे व तीसरे परीक्षकों द्वारा दिए गए अंकों के औसत के आधार पर जो है निर्धारित अंक किए जाएंगे। भाई इस पॉइंट का मतलब ये है कि अगर किसी स्टूडेंट के दस परसेंट से अधिक अंक बढ़ते हैं वो आंसर शीट किसी तीसरे जो है टीचर के पास सेंड की जाएगी, उसको चेक किया जाएगा और उसके जो एवरेज मार्क्स जो उसको दे दिए जाएंगे। यानी किसी टीचर को लगता है भाई उसके पचास मार्क्स आए हुए हैं तो एक टीचर ने चेक किया उसको साठ आ गए, दूसरे ने किया उसको सत्तर आ गए, तो अब जो है साठ और सत्तर का जो एवरेज होगा जो है पैंसठ नंबर उसको दे दिए जाएंगे। तो ये एवरेज जो उनका निकाला जाएगा। नेक्स्ट पॉइंट भाई, अधूरा फॉर्म या बिना शुल्क प्राप्त फॉर्म सीधा रद्द कर दिया जाएगा वह परीक्षार्थी को इस संदर्भ में कोई दावा स्वीकार नहीं होगा और ऐसी स्थिति में कोई फीस वापस नहीं होगी। यदि आप इनकम्प्लीट फॉर्म भरते हैं और फीस जमा नहीं करवाते हैं तो आपका जो फॉर्म है तो स्वीकार नहीं किया जाएगा और आपकी जो फीस है यदि आपने फीस जमा भी करवा रखी है तो वो भी आपको रिफंड नहीं होगी। नाइन्थ पॉइंट है, परीक्षार्थी का पुनर्मूल्यांकन की सुविधा केवल उत्तर पुस्तिका उपलब्ध होने की स्थिति में दी जाएगी। यदि किसी कारण से उत्तर पुस्तिका उपलब्ध नहीं होती है तो परीक्षार्थी के प्राप्त अंक दो जो सूची में दर्शाए गए हैं अंक ही मान्य होंगे। ऐसी स्थिति में कार्यालय पुनर्मूल्यांकन के लिए बाध्य नहीं होगा, ऐसी स्थिति में केवल शुल्क दिए होगा। तो भाई ये पॉइंट सेम वही है जो ऊपर बताया था कि यदि आपकी जो आंसर शीट उपलब्ध नहीं होती है किसी कारण से भाई गुम हो जाती है या फिर मिलती नहीं है तो आपके उतने नंबर रखे जाएंगे, लेकिन जो आपकी जो शुल्क आपकी फीस है वापस कर दी जाएगी।
नेक्स्ट पॉइंट है, पॉइंट देखिए, अंकित उत्तर पुस्तिका परीक्षार्थी या उसके माता पिता या अभिभावक को किसी भी अवस्था में दिखाई नहीं जाएगी भाई। आंसर शीट जो है कैंडिडेट को या फिर उसके माता पिता को और जो है उसके जो है पेरेंट्स हैं या फिर उसका जो कोई रिलेटिव है, अंकल वगैरह है, उसको किसी को भी नहीं दिखाई जाएगी और किसी कंडीशन में भी। पुनर्मूल्यांकन केवल लिखित परीक्षा में ही करवाया जा सकता है। बोर्ड नियमों अनुसार पुनर्मूल्यांकन बारे में कार्यवाही की जाएगी। यदि आप केवल जो है आप जो रिवोल्यूशन का फॉर्म केवल लिखित परीक्षा यानी कि रिटर्न एग्जाम के लिए अप्लाई कर सकते हैं। यदि आप प्रैक्टिकल वगैरह के लिए या सीसी के जो मार्क्स होते हैं उनके लिए अप्लाई करते हैं तो वो मान्य नहीं होगा। नेक्स्ट पॉइंट है भाई, पुनर्मूल्यांकन के संबंध में किसी भी प्रकार की कानूनी कार्रवाई केवल भिवानी स्थित न्यायालय में ही की जाएगी। यदि आप आपके जो रिवोल्यूशन से सेटिस्फाई नहीं है और आपको जो केस करना है तो जो केस करना चाहते हैं वो केवल भिवानी जो न्यायालय है कोर्ट में ही किया जाएगा। तो यहाँ पे आप इसको इंग्लिश में पढ़ सकते हैं भाई, देख सकते हैं इसको। यहाँ तक जो अपनी वीडियो है भाई कंप्लीट हो चुकी है। अब मैं आपको बताऊंगा भाई आपको कौन सा फॉर्म अप्लाई करना चाहिए। यदि आप जो है रिवोल्यूशन का फॉर्म अप्लाई करते हैं तो उसके लिए जो फीस है आठ सौ रुपये रहेगी। यदि आप rechecking का जो है फॉर्म अप्लाई करते हैं, यदि आप rechecking का जो फॉर्म अप्लाई करते हैं तो इसकी जो फीस है ढाई सौ रुपये रहेगी पर सब्जेक्ट, यानी कि एक सब्जेक्ट के आपको ढाई सौ रुपये देने पड़ेंगे और रिवोल्यूशन के लिए हज़ार रुपये। rechecking में आपके नंबर घट भी सकते हैं, बराबर भी रह सकते हैं, बढ़ भी सकते हैं, लेकिन रिवोल्यूशन में आपके नंबर बराबर रहेंगे या फिर बढ़ेंगे, दो ही चांसेज हैं। तो भाई अब देख लो, अगर आपको कॉन्फिडेंट है, यदि आपको लगते हैं कि भाई मेरे नंबर तो बढ़ने के पूरे पूरे चांसेज हैं और आप हज़ार रुपये यानी कि आपको जो लगते हैं कि भाई हज़ार रुपये मैं लगाऊंगा तो मुझे फ़ायदा मिलेगा इसका, तो रिवोल्यूशन का फॉर्म अप्लाई करें। और यदि आपको लगता है भाई ज़्यादा रुपये जो है वेस्ट करने का फ़ायदा नहीं है क्योंकि मेरे नंबर बढ़ने के चांसेस कम हैं, तो आप rechecking का अप्लाई कर सकते हैं। लेकिन ज़रूर ध्यान रखिए भाई नंबर घटने के भी चांसेस हैं। देखिए पॉसिबिलिटी तो कम ही होती है कि भाई नंबर घटें, लेकिन ऐसी कोई ज़रूरी नहीं कि भाई आपके नंबर नहीं घटेंगे, घट भी सकते हैं rechecking में, लेकिन रिवोल्यूशन में घटने का कोई ऑप्शन नहीं है भाई, केवल बढ़ेंगे। तो इसलिए मेरी रिक्वेस्ट है भाई आपसे कि रिवोल्यूशन का ही फॉर्म जो है आप अप्लाई करें। इस वीडियो को भाई ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, जो भी स्टूडेंट ट्वेल्थ क्लास के हैं फॉर्म अप्लाई करना चाहते हैं तो इस वीडियो को भाई डिटेल में ताकि वो समझ लें और उसके बाद जो है फॉर्म अप्लाई करें। फिर भी किसी टाइप का यदि आपका कोई डाउट है तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताएं, मैं उसका रिप्लाई देने की हंड्रेड परसेंट कोशिश करूँगा। मुझे Facebook, Instagram और Telegram पे फॉलो करने के लिए इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा, वहाँ से आप जो है मुझे फॉलो कर सकते हैं। यदि आपको किसी भी बोर्ड के प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर देखने हैं, लास्ट टेन ईयर के देखने हैं, या फिर जो है किसी स्पेशल ईयर के देखने हैं, भाई 2019 का देखने हैं, 20 के देखने हैं, 18 के देखने हैं, तो आप जो है मेरी वेबसाइट दी हुई है इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, उस वेबसाइट पे जाके जो है आप विद सॉल्यूशन, आपको जो है सॉल्यूशन भी मिल जाएंगे और आंसर भी, दोनों चीज़ें आपको मिल जाएंगे और क्वेश्चन पेपर वहाँ से आप डाउनलोड करके जो है अपनी तैयारी कर सकते हैं नेक्स्ट सेशन के लिए। Thanks for watching.